नमस्कार and I welcome yours to Manoj Singh. Now recently आपने सुना होगा कि अफ्रीका के एक देश Botswana ने Germany में बीस हजार हाथी छोड़ने की धमकी दे दी है। यहाँ पर आप the Indian express का आर्टिकल देख सकते हैं। इन्होंने लिखा है why Botswana threaten to send twenty thousand elephant to Germany. हम हर बार बात करते हैं कभी एशिया कॉन्टिनेंट की, कभी यूरोप कॉन्टिनेंट की, तो कभी अमेरिकन कॉन्टिनेंट की। आज पहली बार अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का टॉपिक निकला है। तो मैं बता दूं कि अफ्रीका में टोटल 54 कंट्रीज हैं और 30.3 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर इनका एरिया है, जो कि 20% है टोटल। ठीक है, इनकी जो आबादी है ना पूरे अफ्रीका की 1.4 बिलियन है, जो कि वर्ल्ड का 18% होता है। लेकिन फिर भी जो इनकी टोटल मिला के, इन 54 कंट्रीज़ की टोटल मिला के जो जीडीपी है ना, वो जीडीपी इंडिया को क्रॉस नहीं कर सकती अभी, इतनी कम है। और हम बात कर रहे हैं अफ्रीका कॉन्टिनेंट में Botswana देश की, जिनके प्रेसिडेंट ने Germany को धमकी दी है कि हम तुम्हारे वहाँ बीस हज़ार हाथी छोड़ देंगे। लेकिन ऐसा क्यों कहा इनके प्रेसिडेंट ने Germany से? ऐसी क्या नौबत आ गई थी कि इनको ऐसा बोलना पड़ गया? हुआ क्या कि हंटिंग ट्रॉफी एक स्पोर्ट्स होता है। इन दोनों के बीच में, यानी कि Botswana और Germany के बीच में, इन दोनों के इंपोर्ट को लेकर डिस्प्यूट चल रहा है। अब आप बोलोगे भाई कि हंटिंग ट्रॉफी क्या होता है और इससे डिस्प्यूट चल रहा है दोनों कंट्री के बीच में। आइए बताता हूँ। हंटिंग ट्रॉफी एक तरीके का अफ्रीका में गेम है जो कि जंगली जानवरों को मारकर खेला जाता है, फिर उनकी ट्रॉफी बनाई जाती है। अब आप बोलोगे यार ऐसा कैसे? आपने कभी दीवार में टंगा हुआ हिरन देखा है? उसकी खोपड़ी देखी है? असली लगता है सेम। उसकी खाल भी नहीं उतारते, मेरे को पता नहीं है, लेकिन खाल भी नहीं उतारते शायद उनकी, है ना। सींग हो गया, हेड हो गया उसका, टस्क हो गया, हॉर्न्स हो गया, इन चीज़ों को क्या है दीवार पर सजाते हैं या फिर घर में सजाते हैं, तो इसी को Trophy Hunting बोलते हैं। यार आप बोल रहे होंगे कि भाई मुझे समझ में नहीं आया क्या बोल रहे हो। तो ये देखो, इस पिक्चर में आपको हिरन दिख रहा है, शेर दिख रहा है, ये टगे हुए दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है? ये घर में सजा रखे हैं इन्होंने, लोगों को दिखाने के लिए लगा रखे हैं, और इनकी जो खाल है वो अभी भी है इन पे। तो ये हो गया Trophy Hunting. उसके बाद इस पिक्चर में आपको बहुत सारे हिरन दिख रहे होंगे अलग-अलग प्रकार के, और बीच में एक लड़की दिख रही है, है ना। तो ये सजाने के लिए रख रखे हैं इन्होंने, और देखो सब जिंदा लग रहे हैं ना, एकदम असली लग रहे हैं एकदम, है ना। लेकिन ये सिर्फ उनका खोपड़ी और उनका जो गर्दन वर्दन है वही है। तो ये हो गया Trophy Hunting एक और। उसके बाद ये हाथी को देखिए, हाथी को काटा और सजाने के लिए यहाँ पर लगा दिया, है ना। एग्जाम्पल, आप ऐसा इंडिया में नहीं कर सकते, ये गैरकानूनी है किसी भी जंगली जानवर को अपने घर में सजाना, ऐसे जिंदे में ही उनको मार के ऐसे सजा देना। इसमें देखिए दो लोगों ने एक हिरन को मार दिया है, ठीक है। अगर आप इंडिया में इतनी पास हिरन के चले गए ना, जैसे मार दिया उसको, कुछ भी कर दिया, तो आप पर केस हो जाना है।
इसीलिए इंडिया में तो आप ऐसा मत करना। और तो ये बाहर के हैं, ये दोनों मेरे ख्याल से अफ्रीका वगैरह के होंगे, तब ये ऐसा कर पा रहे हैं, जो कि वहाँ का एक प्रकार का गेम ही है ये, तो इनको कुछ नहीं होगा वहाँ। अच्छा, Botswana के प्रेसिडेंट है कौन? तो ये है मोकग्वेत्सी मसीसी। इन्होंने ही Germany को धमकी दी कि वो 20,000 हाथियों को तुम्हारे यहाँ भेज देंगे। और ये क्यों दी धमकी? क्या ऐसा रहा होगा कि इन्होंने धमकी देनी पड़ गई? तो हुआ क्या कि Germany की इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये मुद्दा उठाया था कि वो लिमिट लगा देंगी, एक स्ट्रिक्टर लिमिट लगा देंगी Botswana पर, और वो भी हंटिंग ट्रॉफीज़ के लिए, ठीक है, जो कि Germany पूरे यूरोपियन यूनियन में लार्जेस्ट इंपोर्टर है ट्रॉफीज हंटिंग का। तो Botswana के लिए ये साफ सी बात है, बुरी खबर है। तो उन्होंने गुस्से में आके ऐसा बोला, और उन्होंने ये बोला फिर कि live together with the animal in the way you are trying to tell us to. ऐसा किसने बोला? मोकग्वेत्सी मसीसी, Botswana के प्रेसिडेंट ने। क्या बोला उन्होंने, हिंदी में बोलूं? उन्होंने ये बोला कि आप इन एनिमल्स के साथ रह के देखिए, इनकी जनसंख्या के साथ रह के देखिए जो दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रही है। फिर उन्होंने बोला this is not a joke. और अभी इनके वहाँ टोटल एलिफेंट की पॉपुलेशन कितनी है? यह है 1,30,000, जो कि काफ़ी ज़्यादा होती है। Botswana ने ऑलरेडी 8,000 हाथियों को अंगोला को बेच दिया है, वहीं 500 हाथियों को मोजाम्बिक को भी बेच दिया है। क्यों? ओवर पॉपुलेशन के कारण। आप में से किसी को भी अगर टेक्स्ट बुक का पास खरीदना है, वो भी 12% डिस्काउंट पर, जिसमें आपको 70,000 से ज़्यादा मॉक टेस्ट, 17,000 से ज़्यादा previous year paper, unlimited practice pro question, unlimited pro live test और अनलिमिटेड री अटेम्प्ट करने को आपको मिलेगा। आपने करना क्या है, सिंपली टेक्स्ट बुक खोलना है, उसके होम में जाना है, आपको पास प्रो ऑप्शन दिखेगा। 365 दिन का होता है ये, एक साल का। Monthly pass, yearly pass, life time pass, आप कुछ भी खरीद सकते हैं। जैसे हमने कोई पास खरीदा, ठीक है, यहाँ पर अप्लाई कूपन करा हमने कोई भी पास पे, और यहाँ पर जो मेरा कोड है वो है two nine T zero P four, वो कोड डालना है आपको, आपको सारे टेस्ट फ्री में मिल जाएंगे, जिसमें आप अनलिमिटेड री अटेम्प्ट कर सकते हैं। आप एक महीने का खरीदिए या फिर एक साल का खरीदिए या फिर 2 साल का खरीदिए। और अगर मेरी मानिए तो मैं आपको सलाह दूंगा कि एक महीने वाला मत खरीदिए, एक साल वाला खरीदना, जो कि टेक्स्ट बुक पास प्रो है, आपको उसके अंदर सब कुछ मिल जाएगा। सो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you, tata and bye bye.